हेलो इस्टुरेंट केमिस्ट्री के अनलाइन क्लास में आपका स्वाग आते आज कमरा टॉपिक है केमिस्ट्री क्लास 11 के लेसन नमबर 3 से इंपोर्टेंट को समझना तो चली शुरू करते हैं तो मारा कोशन है पर्मानु त्रिज्या एब हम आयनिक त्रिज्या की परिभाशा लिखिए अब पर्मानु में का तो पर्मानु में इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं और पर्मानु में अलग-अलग कोश भी होते हैं ठीक है अब पर्मानु के अंद अगर कोश होते हैं तो यह कोश है, अगर पर्मानू में एक कोश हो कर यहाँ Advent भी डेंगे तो पर्मानू के नाविक से इसके बहरी उलेक्ट्राण के बीच की दूरी को क्या बोलेंगे पर्मानू तरिज्या, लेकिन अगर माल लो पर्मानू में ज्यादा कोश होते है ठीक है तो फिर सबसे बाहरी कक्षा यह है यहां के electron की दूरी से परमानुत रिज्या काउंट नहीं की जाएगी बाहरी कक्षा का जो अंतिम electron होता है और जो नाभिक होता है उसके बीच की जो distance होती है उसी distance को बोलते है परमानुत रिज्या और इसे एंग्ष्ट्रॉम में नापा जाता है, एंग्ष्ट्रॉम का मतलब होता है, दस की घात माइनस दस मीटर में, इसे नापा जाता है, ठीक है, अब आईनिक त्रिज़्य क्या होती है, तो परिभासा दो सेम रहेगी, बस पर्मानू की जगे आईन हो जाएगा, आईन होता है जब परमाणू इलेक्ट्रान क्या कर देता है जब परमाणू अपना एक इलेक्ट्रान त्याग देता है क्या एक से अधिक तब वो कनवर्ट हो जाता धनायन में और जब परमाणू क्या करता है कोई इलेक्ट्रान बहार से क्या कर लेता है ग्रहन कर लेता है ठीक है तो वो convert हो जाता है रिनायन में ठीक है तो धन ये जो आयन होते हैं सेम रहेगा आयन के अंदर भी नाभिक से उसके भायतम कच्छ का जो भी इलेक्टान होगा उसकी जो दूरी आएगी उसी को बोलेंगे आयनिक त्रिज्या और इसे भी एंग्स्ट्राम में ही मापा ज जाता है और धन आयन की जो आयनिक त्रिज्या होती वो मूल परमानु से कम हो जाती जब कि रिनायन की आयनिक त्रिज्या मूल परमानु से अधिक रहती अब इसका जो रिजन होगा हम अगले वीडियो में डिसकस करेंगे फिलाल के लिए इतना ही उम्मीद करते हैं आप